पई मुक्यबाजी में भारत के पहले ओलंपिक पदक विजेता विजिंदर सिंग बुदवार को आगामी लोगसबाचुनाव से पहले भाजपा में शामिल हो गए हैं पई मुक्यबाजी में भारत के पहले ओलंपिक पदक विजेता और कॉंग्रेस नेता विजिंदर सिंग भाजपा में शामिल हो गए हैं विजेता सिंग ने 2019 का लोगसबाचुनाव कॉंग्रेस उमिद्वार के रूप में दक्षिनी दिल्ली निर्वाचन क्षेत्र से लड़ा था लेकिन वो हार गए थे उनका नाम पिछले कुछ दिनों में मथुरा से पार्टी के उमिद्वारों के रूप में चर्चा में था जहां से अभी नेत्री और मौझूदा सांसद हेम अमालिनी फिर से चुनाव लगे रही है बॉक्सर विजेंदर सिंग ने ट्विटर यानी एक्स पर एक लाइन का पोस्ट किया था जिसके बाद लोगसवा चुनाव से पहले कई तरह की अटकले लगाई जाने रही थी उन्होंने लिखा कि जनता जहां चाहे मैं तैयार हूँ बतादे कि 2019 में कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हूए विजेंदर को अपने पहले चुनाव में ही हार का सामना करना पड़ा था राम राम सभी को मैं बॉक्सर विजेंदर सिंग और मानिनिया प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी जी अमारे हो मेनिस्टर मिशा जी अध्यक्स जेपी नदा जी तावड़े जी मैंग जी के नेततों में मैं आज बीजेपी में मैं सामिल हो रहा हूँ और एक तरह से कहते हैं घर बापसी हो रही मेरी तकरीबन उननिस में मैं चुनाव लड़ा था और अल्मूस पांच साल होने वाले हैं भी चार साल होने वाले हैं तो अभी कहते हैं कि इंगलिस में कहावत है गुट टू बी बैक तो काफी अच्छा ल लाडियों का देश विदेश में बढ़ा है वो काबिले तारीफ है जैसे हम भार यूकी में फाइट करने जाते थे दुबई में फाइट करने जाते थे आरलेंड में फाइट करने जाते थे तो कई बार एरपोर्ट पर बहुत साई चीजे होती थी लेकिन जब से हमारी बीजे इस गौर्वर्मेंट में मिला है तो खिलाडी उसके लिए बहुत धन्यवाद करते हैं मौधिसाब का बीजी भी गौर्मेंट का और मैं चाहूँगा कि इस गौर्मेंट में रहकर मैं ज्यादा ज्यादा लोग अभला कर सकूं लोगों को सही रात इका सकूं और मैं पहले वार गल्थ है गल्थ को गल्थ का हुआ सही को सही का हुआ जया हिंद जया भारत